बात ऐस्ट्रेलिया स्कूलिंग वीजा की करेंगे तो पहले भी हमने चाहे इस पर कई वीडियों बनाई लेकिन हम भी चाहते हैं कि जो जादत से ज्यादा पेरेंट्स अवेर हो सके कि कि सी तरह से हम अपने बच्चे को Australia schooling visa के लिए apply करवा सकती हैं क्या-क्या benefits आगे चलकर आपको इसके जरूर मिल सकती है क्योंकि आज कल हम सब जानते हैं कि parents भी कही न कहीं हैं चाहते हैं कि हम अपने बच्चों को abroad subtle करें और उसमें और उसमें सबसे ज़्यादा preference जरूर Australia को दिखती है चाहते हैं स्टूडेंट्स के हमारे बच्चे जो है ऐस्ट्रेलिया जाएं पढ़ाई के लिए अच्छी पढ़ाई और फ्यूचर के लिए भी बहुत सारी अच्छी ऑपर्चुनिटीज जरूर मिलती हैं तो ऐस्ट्रेलिया स्कूलिंग वीजा को लेकर कुछ ख देल में ये पूरी जानकारी आपके साथ शियर करेंगे नैविगेटर्स ओवरसीज से वीजा एक्सपर्ट मिसिस वीना गुल मैंब बहुत बहुत स्पागता मैंब नमश्कार तो आपको बता दें नैविगेटर्स ओवरसीज जो के पिछले 27 सालों से इस फील्ड में काम कर रहे हैं कई स्टूडेंट्स को अच्छी गाइडन्स देकर उनकी मन चाही मनजल तक पहुंचा है चाही किसी भी कंट्री में वह अप्लाई करना चाहते थे उनको सही ऑप्शन बताकर सही गाइडन्स के साथ सही डिसीजन स्टूडेंट्स ने लिया और आज वह अपने मिल सकते हैं पेरेंट्स को और उनके बच्चों को हर जो देखो पेरेंट्स हुआ है वो चाहते हैं कि हमारा बच्चे अच्छी एजुकेशन ले अगर वो इंडिया में भी कहीं हॉस्टल में पढ़ाते हैं तो आजकल हॉस्टल जो भी एक अच्छी लोकेशन पे अच्छी जगें हैं इंटरनेशन स्कूल्स हैं तो बहुत एक्सपेंसिव हैं और मेरे खाल उतनी ही वैल्यू में उतनी ही फीस में यह अस्ट्रेलिया जाके पढ़ सकते हैं स्टूडेंट्स और साथ में पेरेंट्स भी अगर चाहें एज गार्जियन उनके साथ हो जा सकते हैं डिप जगें और आपके अगर पॉकेट अलोग करते हैं तो आप जरूर उसको भीजिए वहां जो स्टूडेंट है वह मल्टी कल्चर इन्वाइनमेंट में रहके पढ़ाई कर रहा हैं वह बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ पढ़ रहा हैं और उनके साथ वह मतलब काफी कुछ सीख रहे पाई और अगर मन लेजिए इनका मौٹी आये कि हमने उधाड careers did ऐस्ट्रेलिया से करानी है तो आज के दिन आप देखों कि जो बच्छे युनिवरस्टी में या कॉलिज्ज Liz में लगा रहे हैं उनका exceptionally hemraight तो लेकिन स्कूलिंग सक्सेसरेट जादा है उसका रीजन एक यह भी होता है कि स्कूलिंग का जो बच्चा है वहां के कल्चर में और वहां मतलब वहीं के अन्वाइनमेंट में पड़ रहा है तो शायद कहीं न कहीं अस्ट्रेलियन वैल्यूज को सी गया है और जो बड़ा हो के बच्चा रूरल एरिया से हमारा जा रहा है वह उतना अभी सीखा नहीं है वह उनके लिए अंडर ग्रैड बच्चें की कई भरी प्रॉब्लम्स आते हैं तो जाते हैं स्कूलिंग में आके वह अपने आपको यहां के हिसाब से थोड़ा सा ढालने बच्चे थोड़ा सा मोल् अगर हम बात करें तो विक्टोरियन स्कूल की तरफ से हम अथोराइस्ट रिप्रेजेंटेटिव हैं जितने विक्टोरिया में स्कूल्स हैं मेलवन के आसपास जो विक्टोरिया का एरिया वो सारे गार्मेंट स्कूल हम रिप्रेजेंट करते हैं अगर इनकी इंक्वाइरी कहीं भी Victoria Government को जाएगी वहां में ही आती है और फीस बहुत कमफर्टेबल है जितनी ख्लास बढ़ती जाती है थोड़ी सी बढ़ती जाती है थोड़ी सी बढ़ती जाती है हजार दो जार डलर पर क्लास के हिसाब से इनको जो है शिक्स मंत की फीस ही पहले देनी है कोई जादा नहीं है मैं खिया पांचे लाग रुपया स्टार्टिंग में पड़ेगी डिपेंड करता है बाकी क्लास के उपर जो लास्ट थ्री क्लास की मार्क्षेट जाएगी मान लिजे बच्चा जा रहा है टेंथ में तो ए सेवंथ एट्थ नाइंथ की मार्क्षेट हमें चाहिए बर्स रेटिट चाहिए फाइनेंशल जाहिए और इंकम टेक्स रिटर्ण मतलब इंकम कैसे आया पेरेंट सफोर्ड कर सकते हैं स्टडी कि नहीं कर सकते हैं उसके बाद स्कूल की सेलेक्शन दी जाते है कौन से एरिय को अपना कोर्स चोज़ करते हैं तो पेरेंट की इन्वालमेंट उतनी ही रहती है बच्चे के साथ क्योंकि बच्चा भी छोटा है तो वह कोर्स की लिस्ट भी जिंगे आपको इन में से कौन से सब्जेक्स चोज़ करने हैं कौन से एरिया में स्कूल चाहिए और जो आपना इपने वीजा इंद वीजा और गार्जींट आपना वीजा और ब्लाइप सकते हैं नो डाउट उनके अगर रेलेटिव बाहर रहते हैं, तो पेरिंट्स ना चाहें, तो वो नहीं जाएं, क्योंकि जो रेलेटिव्स हैं, वो भी उनको बुला सकते हैं, रेलेटिव्स को अपनी PCC Police Clearance Certificate देना होता है, क्योंकि बच्चा छोटा है, तो छोटे बच्चे को गार आप सभी को जरूर मिल चुकी है, लेकिन फिर भी कोई सवाल हो, अगर आप अप अप्लाई करना चाहते हैं, अपनी प्रोफाइल को लेकर जरूर अपने बच्चे की प्रोफाइल को लेकर डिसकस करना चाहते हैं, आगे चलकर तो जो नंबर है, नविगेटर ओवर सीज का इस नंबर पर आप कॉल करें, पुरी जानकारी लें, सही टाइम पर सही डिसीजन के साथ आगे बढ़ें, बहुत बहुत थैंक्स मैम, आपने आज एक बर फिर से ऐस्ट्रेलिया स्कूलिंग विजा को लेकर काफी किलारिटी दी है हमारे सभी दर्शकों को, और आगे भी हम इसी तरह से और इंफर्मेटी विडियो लेकर आते रहेंगे, फिलहाल के लिए हमें दीजिये इजाज़त, थैंक्यू सो मच, थैंक्यू